हे गाइस, कैसे हैं आप सब? होप करता हूं कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। मैं हूं अमन और आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। गाइस, आज की वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी को बहुत बहुत thank you बोलना चाहूँगा, क्योंकि मेरे चैनल पे 150 सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हो गए हैं। साथ ही 10,000 व्यूज़ का माइलस्टोन भी हमने अचीव कर लिया, जो कि एक बहुत ही बड़ी बात है और इसीलिए आज मैं बहुत ही ज़्यादा खुश हूँ। और thanks आप सभी को फिर से 150 सब्सक्राइबर्स के लिए। और हमारा जो नेक्स्ट टारगेट है, जो हमारा नेक्स्ट बोल सकते हैं गोल है, वो है 200 सब्सक्राइबर्स का। तो होप करता हूँ कि आप लोग उसे भी जल्दी से जल्दी कंप्लीट करवा देंगे। तो अब बात करते हैं आज की वीडियो के बारे में। तो आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा कि आप अपने Redmi 9 Prime को मैनुअली MIUI 12 पे कैसे अपडेट कर सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो दोस्तों, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरे पास में है Redmi 9 Prime और आज की इस वीडियो में जैसे कि मैंने आप सभी को बताया कि मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप अपने फ़ोन को मैनुअली कैसे अपडेट कर सकते हैं MIUI 12 पर। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को दो मेथड्स बताने वाला हूं जिसके मदद से आप अपने स्मार्टफोन को MIUI 12 पे अपडेट कर सकते हैं। सबसे पहले मैं आप लोगों को दिखा देता हूं कि मेरा फ़ोन जो है मैंने ऑलरेडी अपडेट कर रखा है MIUI 12 पे। अगर हम जाए यहाँ पे सेटिंग्स एप्लीकेशन पे और वहाँ पे अगर मैं आप लोग को पहले दिखा देता हूँ कि मेरे पास Redmi 9 Prime ही है गाइस, कोई और स्मार्टफोन नहीं है। सेटिंग्स में जाके भी दिखा देता हूँ। अबाउट फ़ोन में आप देख सकते हैं कि Redmi 9 Prime smartphone है मेरे पास, साथ ही MIUI 12 पे भी अपडेटेड है, आपको शो हो रहा होगा, मैंने जूम करके भी आपको दिखा दिया है। तो गाइस, फर्स्ट मेथड जो है वो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है और इसकी मदद से एक छोटा सा बच्चा भी इंस्टॉल कर सकता है MIUI 12 के अपडेट को। आपको सिंपली जाना है अपने फ़ोन के सेटिंग्स में और वहाँ पे अबाउट फ़ोन वाले ऑप्शन में आपको चले जाना है। वहाँ से आपको टैप कर देना है MIUI 12 के ऊपर, या फिर अगर आपके फ़ोन में आप तो अपडेट आया नहीं है तो आपको सिंपली चले जाना है MIUI version के ऊपर। जैसे ही आप MIUI version पे क्लिक करेंगे गाइस तो आपके पास ऑप्शन आ जाता है यहाँ पे अपडेट्स का, जो आपके सिस्टम में अपडेटर खुल जाता है और वहाँ पे चेक चेक करने लगता है वो अपडेट्स के लिए। तो जैसे ही वहाँ पे आप टैप करते हैं तो आपको यहाँ पे शो होगा अब चेकिंग फॉर अपडेट्स का एक प्रॉम्प्ट आपको शो होगा, यानी कि आपका डिवाइस जो है वो चेक कर रहा है अपडेट्स के लिए। अब गाइज़ यहाँ पे एक चीज़ इंपॉर्टेंट है और वो ये है कि आपके फ़ोन में जो है इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए। तो उसके बाद आपको राइट कॉर्नर पे जो है थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है और वहाँ पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है डाउनलोड लेटेस्ट पैकेज पर, और उसके बाद जो है आपके फ़ोन पे जो भी लेटेस्ट अपडेट होगा वो डाउनलोड होने लगेगा। उसके बाद मैं यहाँ पे आपको चेक करा देता हूँ, मेरे फ़ोन में जो अपडेट डाउनलोड हो रहा है वो है MIUI 12 का, यानी कि वर्जन 12.0.1 जो कि MIUI 12 का वर्जन है वही डाउनलोड हो रहा है मेरे फ़ोन में। अगर आपके फ़ोन में कोई दूसरा वर्जन डाउनलोड होता है तो आप इसे स्टॉप कर दीजिएगा। आपके लिए दूसरे मेथड है, दूसरा मेथड है जिससे कि आप MIUI 12 को इंस्टॉल कर सकते हैं अपने फ़ोन में। तो अभी मैं आपको बताऊंगा दूसरे मेथड के बारे में। तो चलिए अब बात करते हैं दूसरे मेथड के बारे में।
तो गाइज़ अभी हम बात करते हैं यहाँ पे सेकंड मेथड के बारे में। ये मेथड थोड़ा सा टफ है गाइज़ और साथ ही यहाँ पे आपको थोड़ा सा ज़्यादा डेटा जो है यूज़ करना पड़ेगा और ये मेथड उतना भी टफ नहीं है, आप इजीली कर सकते हैं अगर आप वीडियो को ध्यान से देखें। तो मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे रखा है और आप जैसे ही उस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आप फ़ोन अरीना नाम की इस वेबसाइट पे रीडायरेक्ट हो जाएंगे, जिसे मैंने यहाँ पे अपने फ़ोन में ओपन कर रखा है। अभी यहाँ पे आप देख सकते हैं कि Redmi 9 Prime gets MIUI 12 का जो स्टेबल update इंडिया में रिलीज़ हुआ है उसका यहाँ पे आपको डाउनलोड लिंक देखने को मिलता है। आपको सिंपली यहाँ पे जिप फाइल here वाला जी ये जो हाईलाइटेड सेंटेंस है उस पर आपको क्लिक कर देना है और आपके फ़ोन में जो है update डाउनलोड होने लगेगा। यहाँ पे आप जैसे कि देख सकते हैं कि मैंने जैसे ही यहाँ पे जिप फाइल here वाले उस वर्ड पे क्लिक किया तो यहाँ पे मेरे फ़ोन में जो है update डाउनलोड होने लगा है। आप नीचे देख सकते हैं डाउनलोडिंग फाइल का फाइल का पॉपअप आ चुका है, साथ ही ऊपर update डाउनलोड होने लगा है। अब गाइज आपके फ़ोन में इस update को डाउनलोड होने में कितना टाइम लगता है वो टोटली डिपेंड करता है आपके इंटरनेट कनेक्शन पे। तो अब यहाँ पे बात करते हैं इस update के इंस्टॉलेशन प्रोसेस के बारे में। तो गाइज़ यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैं वापस से अपने फ़ोन के होम स्क्रीन पे आ चुका हूँ। अब यहाँ पे आपको सिंपली टैप करना है सेटिंग्स में, फिर वहाँ से अबाउट फ़ोन में, अबाउट फ़ोन से फिर आपको MIUI 12 पे टैप कर देना है या MIUI version पे टैप कर देना है सिंपली। और उसके बाद आपको सिंपली MIUI जो भी आपका वर्जन हो, चाहे वो 11 हो या 12 हो, आपको उस पर सिंपली 6 बार टैप करना है। और उसके बाद यहाँ पे additional update features are on करके एक पॉपअप आपको शो होगा और यहाँ पे उसके बाद आपको 3 डॉट्स पे क्लिक करना है और चूज़ update पैकेज पे जा करके जिस भी स्टोरेज में आपने फाइल सेव कर रखी है वहाँ पे जा करके उसे सेलेक्ट करके सिंपली ओके पे प्रेस कर देना है और उसके बाद जो है आपके फ़ोन में update इंस्टॉल हो जाएगा।
तो गाइज होप करता हूं कि आप सभी को ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी होगी और अगर ऐसा सच में है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, क्योंकि अगर आप मेरी वीडियोस को लाइक करते हैं तो मेरी वीडियो को यूट्यूब और भी लोगों तक पहुंचाता है, यानी कि मेरे वीडियो की जो रीच है वो बढ़ती है और इससे बहुत जो लोग ऐसी वीडियोस की तलाश में रहते हैं उन लोगों को वीडियोस मिलती हैं। तो होप करता हूं कि आप सभी मेरी वीडियो को ज़रूर लाइक करेंगे और साथ ही अभी तक अगर आप मेरे चैनल से नहीं जुड़े हैं तो प्लीज़ जुड़ जाइएगा नीचे दिए गए सब्सक्राइब के बटन को दबा करके और साथ ही उसके बगल में दिए गए बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा, जिससे कि आपको मेरे इसी तरह के लेटेस्ट और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। मिलता हूं आप सभी से अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।